एक बार एक शहर में एक लड़का रहता था। एक दिन वह अपने दादाजी से मिलने आया। वह गर्मियों की छुट्टियों में उनके साथ खेलता था। एक दिन उसने अपने दादाजी से कहा, दादाजी, जब मैं बड़ा हो जाऊंगा तो मैं एक सफल आदमी बनना चाहता हूं। क्या आप मुझे सफल होने का कोई तरीका बता सकते हैं? दादाजी ने हाँ में जवाब दिया और लड़के को अपने साथ पास की नर्सरी में ले गए। नर्सरी से उसके दादाजी ने दोनों छोटे छोटे पौधे लाए और घर वापस आकर उन्होंने एक पौधा गमले में लगाया और उसे घर के अंदर रख दिया और दूसरा पौधा घर के बाहर लगा दिया और फिर लड़के से कहा, तुम्हें क्या लगता है, इनमें से कौन सा पौधा भविष्य में बेहतर बढ़ेगा? लड़का कुछ देर सोचता रहा और फिर बोला, घर के अंदर पौधा लगाओ तो वह बेहतर बढ़ेगा क्योंकि वह हर खतरे से सुरक्षित है। बाहर पौधा लगाने से कई चीजों का खतरा रहता है, जैसे तेज धूप, तूफान, बारिश और जानवर, ये सब पौधे को नष्ट कर देंगे। दादाजी मुस्कुराते हैं और कहते हैं, देखते हैं भविष्य में क्या होता है। उसके बाद वह लड़का वहां से चला गया। चार साल बाद लड़का फिर से अपने दादाजी से मिलने आया। उसने दादाजी से पूछा, दादाजी, पिछली बार मैंने आपसे एक सवाल पूछा था कि मैं अपने जीवन में सफल कैसे हो सकता हूं, तो आपने मुझे कुछ नहीं बताया, लेकिन इस बार आपको मुझे बताना होगा। दादाजी मुस्कुराए और कहा, जरूर, लेकिन पहले हम उन पौधों को भी देख लें जो हमने कुछ साल पहले खरीदे थे। यह कहते हुए दादाजी लड़के को उस जगह ले गए जहां उन्होंने एक गमले में छोटा पौधा लगाया था। उन्होंने देखा कि छोटा पौधा एक बड़े पौधे में बदल गया था। फिर वे लड़के को उस पौधे को देखने के लिए ले गए जो उन्होंने बाहर लगाया था। उन्होंने देखा कि एक छोटे पौधे से एक बड़ा पेड़ उग आया है। इसकी शाखाएं दूर तक फैल गई हैं और छाया प्रदान कर रही हैं। अब दादाजी ने लड़के की ओर देखा और पूछा कि बताओ कौन सा पौधा अधिक बड़ा हुआ जो अधिक सफल है? लड़के ने उत्तर दिया कि जो हमने बाहर लगाया था। लेकिन दादाजी, यह कैसे संभव है कि उस पौधे के इतने सारे पौधे खतरनाक हों, फिर भी वह इतना बड़ा हो गया? दादाजी मुस्कुराए और कहा, हां, बाहर लगाए गए पौधे को कई चीजों का सामना करना पड़ा, लेकिन समस्याओं से निपटने के अपने फायदे भी थे। बाहर लगाए गए पौधे को अपनी जड़ें फैलाने की स्वतंत्रता थी, जितना वह चाहता था। तूफान और भारी बारिश जैसी समस्याओं ने इसकी जड़ों को और भी मजबूत कर दिया। आज यह इतना मजबूत है कि एक छोटा तूफान इसे कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता है, जबकि हमने जो पौधा अंदर लगाया था वह छोटा रह गया और वह कमजोर भी है, क्योंकि यह भारी तूफान, बारिश और तेज धूप का सामना नहीं कर सका। तब दादाजी ने अपने पोते की ओर देखा और कहा, मेरे बेटे, हमेशा याद रखना कि जब तक आप जीवन में संघर्ष नहीं करते, जब तक आप कठिनाइयों से नहीं गुजरते, तब तक आप अपने जीवन में सफलता प्राप्त नहीं कर पाएंगे।
यदि आप आरामदायक विकल्प चुनेंगे तो आप उतना आगे नहीं बढ़ पाएंगे जितना आप बढ़ सकते हैं। और यदि आप संघर्ष करने और कठिनाइयों से गुजरने के लिए तैयार हैं तो आपके लिए कोई लक्ष्य हासिल करना असंभव नहीं है। इसलिए समस्याओं को कभी भी बाधा न समझें, बल्कि उन्हें सफलता की सीढ़ी समझें। लड़के ने एक लंबी सांस ली और पेड़ की ओर देखने लगा। उसके दादाजी के शब्द उसके दिमाग में गूंज रहे थे। जिन बाधाओं को हम अपने जीवन में दुश्मन मानते हैं, वही बाधाएं हमें हमारे जीवन में मजबूत और अधिक सफल बनाती हैं। अगर हम अपने जीवन में देखें तो पाएंगे कि अक्सर हमारे जीवन में चुनौतियों और कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, जिसके कारण कई बार हम निराश हो जाते हैं और आगे बढ़ने का साहस खो देते हैं। लेकिन दो पौधों की यह कहानी हमें सिखाती है, चुनौतियों से घबराना नहीं है, बल्कि हमें उनसे सीखने और आगे बढ़ने के अवसर के रूप में स्वीकार करना चाहिए, जैसे कि बाहर लगाया गया पौधा। उसे कई प्राकृतिक आपदाओं का सामना करना पड़ा, लेकिन इसके साथ ही उसे अपनी जड़ें फैलाने और मजबूत बनाने की स्वतंत्रता भी मिली। दोस्तों, उम्मीद है आपको ये स्टोरी पसंद आई हो। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।